Hello friends, NCIT computer channel में आप लोगों का स्वागत है। PageMaker की ट्यूटोरियल भाग 34 में आज हम सीखेंगे आकृति में रंग भरना, कैसे हम किसी OBJECT में कलर या रंग को भरेंगे, कैसे फिल करेंगे, ये आज हम आपको VIDEO में बताने वाले हैं। तो मैं आपको बता दूं कि OBJECT को बनाने के लिए आपको पिछले VIDEO में हमने बताया है कि कैसे कोई वर्गाकार आकृति या रेक्टेंगल आप बनाओगे जय या गोलाकार आकृति कैसे बनाओगे। तो इसके लिए आपको पता है कि टूल बॉक्स में जो आपको यहाँ देख सकते हो कि यहाँ दो टूल्स दिए गए हैं, आयत और यहाँ पे सर्कल, यहाँ पे पॉलीगन भी दिया हुआ है। तो आप जिस तरह की आकृति को बनाना चाहते हो आप उसको ड्रैग कर लीजिए। आपको मैं रेक्टेंगल टूल को बना के दिखाता हूँ कि आपने यहाँ पे रेक्टेंगल टूल्स को ड्रैग कर लिया है। ठीक है, आपने इस OBJECT को भर लिया, बना लिया है। अब इसके अंदर जो हमको रंग को फिल करना है तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको जाना पड़ेगा एलिमेंट्स मेनू बार में। यहाँ देख सकते हो कि फिल कमांड दिया हुआ है। यहाँ फिल में आप देख सकते हो कि अगर सॉलिड लेना है तो आप यहाँ से सॉलिड पे क्लिक कर दीजिए। पेपर बाय डिफॉल्ट यहाँ पे नन दिखा रहा है। आप यहाँ पे सॉलिड लोगे तो यहाँ देखो जो है कि ब्लैक कलर बाय डिफॉल्ट जो है यहाँ पे आप कलर विंडो में देख सकते हो कि ब्लैक कलर सिलेक्टेड है। मैंने कहा कि अगर हम कोई दूसरा कलर लेना चाहते हैं तो हम यहाँ पे ले सकते हैं, यहाँ पे उस कलर को यहाँ पे फिल कर सकते हैं, भर सकते हैं। ठीक है, इसी तरह एक और आकृति हम ड्रैग कर लेते हैं, ओवल या सर्कल बना लेते हैं। और सर्कल में भी हमने कहा कि कलर देखो, डायरेक्ट अगर आप यहाँ क्लिक कर देते हो तो भी वो विकल्प आपका काम कर जाएगा, क्योंकि यहाँ एलिमेंट्स में फिल में बाय डिफॉल्ट सॉलिड सिलेक्टेड हो गया है। ठीक है, अगर हम इसको नन कर देते हैं, नन पे क्लिक कर देते हैं, तो यहाँ पे क्लिक करने पे फिर से वो कलर को ले लेगा और आपके उस OBJECT में कलर को फिल कर देगा। ठीक है, तो इस तरह मैंने आपको बताया था कि कैसे आप एक चीज और देख सकते हो कि फिल ऑप्शन में एक और ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पे लैक्रीन भी स्क्रीन भी फिलअप कर सकते हो। तो जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हो कि ये अलग ही टाइप का जो है OBJECT में कलर को या लैक्रीन या स्क्रीन को फिल करने का काम कर रहा है। इसी तरह इसमें और भी विकल्प है। मैंने कहा कि आप फिलअप में जाइए और यहाँ से आप जो भी लेना चाहते हो उस तरह के ऑप्शंस का प्रयोग करते हुए आप OBJECT के अंदर जो है कलर को फिल करने का काम कर सकते हो। ठीक है, हमने कहा कि यहाँ पे और भी टूल्स दिए गए हैं इसका यूज आप अपने OBJECT के ऊपर कर सकते हो। इसके पहले हम आपको लाइन की मोटाई यानी जो आपने OBJECT बनाया है इसकी मोटाई कितनी होनी चाहिए है, इसको भी आप यहाँ से स्टॉक में जाके यहाँ से बदल लीजिए तो आपको पता चलेगा। तो आइए, हमने देखा यहाँ पे आपको दिखाया जाए कि जो OBJECT बना हुआ है इसके अंदर जो आपको कुछ अलग ही स्टाइल दिखा रहा है, जबकि आउटलाइन जो आपका अलग कलर में दिखा रहा है। मैं चाहता हूं कि आउटलाइन का भी कलर मैं फिल कर सकूं, आउटलाइन का कलर भी मैं बदल सकूं है, तो इसके लिए आपको जो है यहाँ देख सकते हो कि यहाँ कलर में तीन बटन दिख रहे हैं जय, इसका यूज आप कर सकते हो। यहाँ लास्ट में आप देखो जय कि मैंने कहा कि आप लास्ट वाले विकल्प पे यूज करते हो लास्ट वाले का, तो जो अंदर जो FILL COLOR है वो कलर और बाहर का जो लाइन है आउटलाइन है वो सेम कलर में दिखेगा। ठीक है, अगर आप यहाँ पे सेकंड वाले बटन पे क्लिक करते हो और इसके लिए कलर चूज करते हो तो अंदर का जो FILL COLOR है वो अलग दिखेगा और आउटलाइन जो है वो अलग दिखेगा। ध्यान देना है। जैसे मान लीजिए एक बार फिर से हम इस OBJECT को भी सिलेक्ट करते हैं और OBJECT को सिलेक्ट करने के बाद इसका देख सकते हो कि आउटलाइन इसका पता नहीं चल रहा है, तो मैंने कहा कि आप एलिमेंट्स में जाइए और स्ट्रोक पे जाके आउटलाइन को आप यहाँ से ले लीजिए। अभी आपको दिख रहा है, स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि आउटलाइन क्या है OBJECT का और अंदर का मेन जो हिस्सा है OBJECT का क्या है। अब मैं चाहता हूं कि दोनों कलर, अगर आप चाहते हो कि दोनों का कलर यानी आउटलाइन और FILL COLOR दोनों कलर सेम हो, तो उसके लिए आपको मैंने बताया कि आप लास्ट वाले पे यहाँ पे क्लिक करते हुए आप यहाँ जो कलर लोगे वो कलर आपका दोनों यानी आउटलाइन और FILL COLOR दोनों जो है चेंज करेगा, दोनों एक साथ दिखेगा। लेकिन मैं चाहता हूं कि अंदर का कलर अलग हो और आउटलाइन का कलर, कलर अलग हो, तो इसके लिए आपको सेकेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, सेकेंड वाले बटन पे क्लिक करना होगा और हम इस पे अगर क्लिक करते हैं तो अंदर का कलर जो है अलग दिखेगा और आउटलाइन का कलर अलग दिखेगा। तो इस तरह जो है मैंने आपको बताया जाए कि ये देखिए केवल आउटलाइन बदलना है तो इसका पहला विकल्प यहाँ पे दिया हुआ है कि आउटलाइन हमारा कैसा होना चाहिए, ये यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं आउटलाइन हमारा क्या होगा। तो ये मैंने बताया कि ये पहला टूल जो है किसी भी OBJECT का आउटलाइन बदलता है, जबकि ये आपका जो FILL COLOR है उसको बदलता है, और ये जो बाहर जो तीसरा टूल है वो आउटलाइन और फिल टूल दोनों को बदलने का काम करता है। तो इस VIDEO में बस इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।